हालो स्टुडेंट्स मैं डॉक्टर गजिंद पुरही तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियो अप्लोड करता हूँ अगर आप किसी भी competitive exam की तैरी कर रहे हैं जहां पर higher mathematics पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही helpful है इस्टुडेंट में वीडियो अप्लोड कर रहा हूँ यहां पर जाके मेरे वीडियो आप देख सकते हैं इस्टुडेंट में आज बात करूँगा रिमान इंट integration पे दो वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ तो वह भी एक बार आई टेप पे देख लिए ताकि यह देखेंगे आपको समझ में बहुत इसली आएगा राइट तो सुन दिखेंगे यहां पर रिमान इंटिकरिशन पर क्या बात करेंगे सब से पहले सम इंपोर्टेंट थे रिमाने इंटिकरिवल होगा राइट तो हम सबसे पहले लेकर चल से कि यह function रिमान integer बहुं है इसrous इंट्रिवल ए भी में तो हम जानते हैं कर कोई function रिमान जाता हूं कि हम ubiquipoh hłada दे तो यह ऊपर रिमारे इंसके होता है और इसकी की यह भिए इसक करने वाले तो सुन देखिएिंग पे मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम यहां पास बराबर होता है इसको अगर हम यहां पर इसका infimum भटाते हैं, हम जानते हैं कि इसकी जो value होती है, मैं अभी आपके सामने बताया था, कि इसकी value क्या होती है हमारे पास, इसकी value होती है, sorry, इसकी value हमारे पास क्या होती है, यू एफ पी के, है ना, यू पी एफ, ठीक न, एड़ कर दें, तो सुन ये छरम होती है, ये हो जाता है, हमारे पास a to b bar fx dx हो जाता है, इसी टाइप से मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारे पास एक और होता है, that is, lower remand integrable पे होता है, और a to b fx dx की जो value होती है, ये होती है, हमारे पास supremum of, supremum of lpf होता है, पर जैसे हम supremum हटाएंगे, तो सुन ये क्या हो जाएगा, हमरे पास बड़ा हो जाएगा, और यहाँ पर minus करेंगे, तो epsilon by 2, मैं तब यहाँ पर minus करेंगे, चुली इसको epsilon by 2 minus, थोड़ा सा मैं इसको इसको इसलिए देता हूँ, तो स अगे भड़ाँ है, हमारे पास a bar b fx dx, हमने क्या कर रहा है, यहाँ से supreme हो मटा दिया, यहाँ से epsilon by 2 क्या कर दिया, daughter named Dimctions, लैस्डेन हो जाएगा, सॉर्य, यह बड़ा हो जागा, यह बड़ा हो जाका यह बड़ा हो जाके हो, सुप्रीम हो जाएगा, तो यह हमारे पास क्या greater than L, P, F हो जाएगा, अब इन दोनों को माइनस करते हैं, इसको ध्यान दीजेगा, यह statement है, और यह statement, यह statement कहां से आता है, इन दोनों को माइनस करेंगे, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, यह प्लस यह हो जाएगा, चलो एक काम करो, इन दोनों को हम क्या करते हैं, माइनस कर ल कि- sign change करेंगे तो तो माइनस आएगा ये मैनस- माइनस का ऐल पीफ हो जाएगा अब इन दोनों को add करेंगे क्योंकि धर्यक्त करने की ज़रोत नहीं है हम add करेंगे जब add क्या हमें चाहिए UPF-LPF चाहिए ना यह आएगा और शुन यह एड होगा तो यह माइनस का है तो यह आएजाएगा माइनस का A bar B fx dx आजाएगा clear है और यह हमारे पास आएगा greater than यह आएगा हमारे पास मैं sign यह लगा रहा हूँ UPF minus LPF हो जाएगा राइट पर हम अभी जानते हैं कि यह रिमान इंट्रिगबल है हमने ले के चलेते तो AB bar fx dx is equal to यह था A bar B fx dx आएगा तो इसका जो difference आएगा यह दोनों बराबर है तो इसका difference किया जाएगा 0 हो जाएगा तो यह value हमारे पास क्या हो जाएगी 0 हो जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि UPF minus LPF is less than epsilon हो तो इस तरह से इसको यह पर प्रूव करते हैं हमने यह लेकर चलेते कि यह रिमान इंट्रिगबल है और हम यह condition को प्रूव करते हैं मैं आपको एक बार और समझा देता तक कि आपको यहां समझ में आजाए इसविन हम नहीं लिया था फिर हमने LPF लिया था तो LPF हमारे पास यह होता क्योंकि हम सुप्रीम मुद हटाएंगे तो इक रदन हो जाएगा फिर माइन से मल्टिप्ला करेंगे आएगा इन दोनों को हमने एड़ किया तो वही हमने यह यह वेलियो आएगी है ना यह दुनों हमारे पास एकोल होते हैं दैटस वाइज ञीरियो हो जाएगी विकार था नहीं लेकर चलता है तो हम जानते है कि जो जानते हैं ल्घृमां इंट्रीम लिए उसकी बारत होता है उसके बार भी होती है ए ए बार एफ eq d eq is equal to superium of LPF और यह हमारे पास अगर हम यहां पर सुप्रीमम हटाते हैं तो यह हमारे पास क्या हो जाता है? greater than equal to हो जाता है यह बार B, FxDx क्या हो जाएगा हमारे पास? greater than equal to Lpf हो जाएगा अगर हम minus epsilon by 2 करते हैं तो शाले क्या हमारे पास इसकी विरिषति को पीष़ी हैं इस वाले में कर दिया..? तो भाई आम आपको बताना चाहता हूं कि दोनों में फरक है ढहर है इसमें हम यहहां क्या है सोई यह less than कर रहे है na सुप्रीम respond होटाएगी तो यह बड़ा कर रहे हैं लोर्ड और्वक्षन में अगर सुप्रीम मोटा थे तो इसलिए वाला पॉट्शन बड़ा हो जाएगा राइट है ना यह होता है अब इस निया पर हमारे पास जो दूसरी वेली होती है अगर मैं बात करूँ इसकी आएगा मारे पास यह आएगा मारे पास a b bar fx dx की जो वेली अब इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेता है ना इस निन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो यह हमारे पास क्या जाएगा a b bar fx dx है ना माइनस यह आजाएगा a bar b fx dx है ना is less than equal to upf minus lpf हो जाएगा राइट पर हम जानते हैं कि upf minus lpf हम लेके चले कि इसकी value किसके बार होती है less than epsilon होती है ना हम यह लेके चले हैं क्योंकि हम यह प्रूव करना चाहरेगा यह रिमान इंट्रिकेवल है तो हम यह लेके चले हैं यह तो यह less than epsilon हो जाएगा इसका मतब यह हुआ कि a b bar fx dx है ना is equal to minus का यह आजाएगा a bar b fx dx हमारे पास क्या हो ज है यहां पर तो यह हमारे पास क्या होगा चुली मुझे इसको इसको इसे लिखना पड़ेगा है ना is x is greater than यहाज है हमारे पास a bar b fx dx है ना और इसको हम जानते हैं कि जो एपसलों को इसको क्या कर सकते हैं यह पर dx हो जाएगा राइट है ना प्लस एपसलों को यहां पर ह अगे लेके चलता है यहां तक तो मिन आपको बताई देगे होता है यह उता है यह ना अगली स्टेप आपको समझाता हूं यह यह बड़ा हो जाएगा र्याइट फिर एमने क्या करा इसका माइनस करदी है चुली यहां वर ग्यांट यहां पास इसकी वेलिए यह पीए होज अब हमने क्या कर रहा है, सेम साइन बना रहा है, क्योंकि यह लेस देन है, और यह हमरे पास गड़ देने, तो माइनस से मल्टिप्लाइ करेंगे, सुरी मैंने माइनस से मल्टिप्लाइ नहीं कहा तो माइनस से मल्टिप्लाइ करेंगे, तो माइनस से मल्टिप्लाइ करेंगे, यहां तक आप स्बी को समझ में आगे अगर इधर जाएगा तो यह हम जानते हैं कि लो डार बोकसम चूटा होता है इससे है जब कि यहां पे लो डार बोकसम बड़ा रहा है लोग आरबोक्सम छोटा होता है, मतलब हमारे पास यह यह पर प्रूव करते हैं, इस नेक्स अगली थियोरम लेते हैं, बहुत इंपोर्टेंट थियोरम है, और यह होती है, कि fx is continuous in close interval ab, अगर कोई भी function close interval में continuous है, तो fx क्या होता है, remain integrable होता है, तो यही हम यहाँ पर प्रूव करेंगे, given that fx is continuous in close interval ab, then it is bounded on ab, obviously, गर close interval पर अगर वो continuous है, तो bounded होगा, अगर bounded होगा, तो si capsulon exists करेगा, such that उसका partition आएगा, वो हमारे पास ऐसा है, क्योंकि close interval है, तो हम action होगा, वो b के बारावर हो जागा, right, अब हमने एक इसा sub interval लिया, xr minus 1 xr, is a sub interval of this, then, इसका जो sub interval का supreme, मतलब mr, और इसका जो infima है, मान लिजे, इसका जो difference हमने लिया, epsilon minus b minus, obviously, कुछ तो difference होगा, मान लिजे, हमने इसका जो interval लिया, ultimately, मानने के ज़रूद में नहीं है, वैस तो हम यह प्रूव कर दें कि lpf minus, upf minus lpf less than epsilon होगे, तो यह रिमान इंट्रिकबल हो जाएगा, अभी हमने condition देखी थी, right, तो वह हम condition यह लिखे आने वाल है, तो यह हम जानते, upf के definition m, xr minus, xr minus 1 है, minus, यह हमारे पास lpf के definition तो, इसका इसका पर जाके, मैं देख लिजे, f1, 1, b minus a, यह value उठा कि हम यहां रख देंगे, यह आजाएगा, और यह चुरी की less than है, तो less than आ जाएगा, अब हमारे पास यह पास summation को जब हम add करते हैं, तो हम जब 1 रखेंगे, तो हमारे पास x1 minus x0 आएगा, फिर 2 रखेंगे, तो x2 minus x1 आएगा, इस तब से हमारे पास value हैगी, तो आप देखोगे, तो यहां पर x1 x1 cancel हो जाएगा, x2 x2 cancel हो जाएगा, यह सब term के उन पास, तो हमारे पास एक तो एक तो एक तो x0 बचेगा, और x1 n बच जागा, तो xn जो हमारे पास वह रहाए है, और x0 हमारे पास a है, तो यह b minus a जाएगा, तो उस जो नहीं, उससे ही हमारे पास रिमान इंटिकरेशन के बाद अब मैं यूनिफॉर्म कंबरजेंस और कुछ और टॉपिक्स लेके आने वाला हूं बहुत जल्दी आपके सामने और एक फंक्शन अब टू वेरिबल में डिफरेंशिबिलिटी वाला जो कंसेप्ट था वो मैंने अप्लोड को आत्ति हैं। मैं कि वीडियो करना इसे मुर्ण घ márla लूव्Now कि यह वो में प्रमकान के सामने तो ना कहिकर चैनल झाप करिए और कमेंट करने तकि मुझा मेरा घनेवात दमेंगर तेंक्यू मंज,